हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो बोर्ड एग्जाम 2025 बहुत ही नज़दीक है, ज़्यादा समय नहीं बचा है। आप सभी लोग अच्छी तरीके से तैयारी कीजिए और बोर्ड एग्जाम से पहले, बोर्ड एग्जाम तो 2025 में होगा, उससे पहले 2024 में आप लोगों का प्री बोर्ड एग्जाम हो जाएगा। क्लास नाइन्थ का भी प्री बोर्ड एग्जाम होगा, क्लास टेंथ का भी होगा, क्लास इलेवन ट्वेल्व का भी होगा। Pre board exam, pre board exam में पूरा सिलेबस से क्वेश्चन पूछा जाता है। प्री बोर्ड एग्जाम में एग्जैक्ट सेम टू सेम उसी पैटर्न में उसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है जैसे आप लोगों को फाइनल एग्जाम होना रहता है। और प्री बोर्ड एग्जाम में पास होना जरूरी होता है, तभी आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम का रजिस्ट्रेशन करने के लिए दिया जाता है। तो इस वीडियो में आज जो एक आर्टिकल आया है, न्यूज आया है पेपर में प्री बोर्ड को लेकर, इसको हम लोग पढ़ने वाले हैं और फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा आप लोगों का प्री बोर्ड कब से शुरू होगा। देखिए यहाँ पर जो भी अपडेट है, जो भी न्यूज है, ये सीबीएसई बोर्ड के लिए है, लेकिन सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Jharkhand board, JAC board, Jharkhand academic council के लिए भी लगभग इसी के आसपास आप लोगों का भी प्री बोर्ड एग्जाम होगा जब सीबीएसई का होगा। थोड़ा सा लेट से या थोड़ा सा आगे हो सकता है जेक का, लेकिन लगभग लगभग बस 15-20 दिन का अंतर रहता है, चाहे वो बोर्ड एग्जाम हो या प्री बोर्ड एग्जाम हो, हार्डली एक महीना, उससे ज्यादा आगे पीछे नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए देखिए, स्कूलों में दसवीं बारहवीं के 60-70% जो सिलेबस है पूरा हो चुका है। दिसंबर से होंगे प्री बोर्ड, अभी चल रहा है आप लोगों का सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तीसरा महीना में आप सभी का प्री बोर्ड है। अगर आप लोग पढ़ाई शुरू नहीं किए हैं, सिलेबस बहुत बाकी है, तो पढ़ना शुरू कर दीजिए, पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगले 2 से 3 महीने में आप लोगों का प्री बोर्ड होगा। उसके बाद प्री बोर्ड के बाद फिर 1-2 महीने के अंदर आप सभी का फाइनल बोर्ड एग्जाम हो जाएगा। इस वीडियो में बोर्ड एग्जाम को भी लेकर अपडेट है, देखेंगे हम लोग कब आप लोगों का फाइनल एग्जाम होगा। देखिए सीबीएसई, यहाँ पर आर्टिकल लिखा हुआ सीबीएसई के लिए है, लेकिन झारखंड बोर्ड के लिए भी लगभग यही डेट माना जा सकता है। देखिए सीबीएसई 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षा अगले साल यानी 2025 के फरवरी से शुरू होगा। झारखंड बोर्ड का भी लगभग फरवरी मार्च के आसपास शुरू हो जाएगा बोर्ड एग्जाम। परीक्षा में लगभग 5 माह का समय बचा है, लगभग 5 महीने का समय बचा है। शहर के स्कूलों में बोर्ड परीक्षा की तैयारियां शुरू कर दी गई है। ठीक है, तैयारी शुरू हो चुका है। रांची के ज्यादातर स्कूलों में 60 से 70% तक सिलेबस पूरा कर लिया गया। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि झारखंड बोर्ड क्लास, चाहे वो 8 हो, 9 हो, 10 हो, 11, 12 हो, आप लोगों का कितना प्रतिशत सिलेबस कंप्लीट हुआ है और आपने अपने, अपने से, ठीक है, सेल्फ स्टडी से कितना सिलेबस कवर किया है, नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। स्कूल, कोचिंग, यूट्यूब सब ठीक है, लेकिन आपको अपने से सेल्फ स्टडी करके सिलेबस पूरा करना पड़ेगा। जो सेल्फ स्टडी करते हैं उन्हीं का नंबर ज़्यादा आता है, ठीक है, ये फैक्ट है। आपको अपने से सेल्फ नोट, सेल्फ स्टडी करना ही पड़ेगा। देखिए, वहीं विभिन्न स्कूलों में प्रिंसिपल ने बताया कि नवंबर तक सिलेबस पूरा कर लिया जाएगा। देखिए, स्कूलों में टारगेट लिया गया है कि नवंबर तक सिलेबस पूरा कर दिया जाएगा, लेकिन थोड़ा सा लेट हो ही जाता है, ठीक है। मान लेते सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर तक, नवंबर तक आप सभी का सिलेबस खत्म हो जाएगा। दिसंबर में फुल रिवीजन चलेगा, pre-board होगा, उसके बाद केवल रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन। और मैं आप लोगों से भी कहूंगा कि pre-board से पहले अपना सिलेबस खत्म कर लीजिए और pre-board के बाद सिर्फ रिवाइज कीजिए, रिवाइज कीजिए और सिर्फ रिवाइज कीजिए, आपका नंबर जबरदस्त आएगा। आगे देखिए, आगे देखिए यहाँ पर इसके बाद रिवीजन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, बहुत जरूरी है। इसके तहत दिसंबर और जनवरी में pre-board लिए जाएंगे। देखिए, कहीं कहीं दिसंबर हो सकता है, कहीं कहीं जनवरी हो सकता है, लेकिन खैर यहाँ पर दिसंबर जनवरी लिखा हुआ है, ज्यादातर चांस है दिसंबर में pre-board एग्जाम होने का। चलिए अब देखते हैं हम लोग बोर्ड के पैटर्न पर तैयार किए जा रहे सैंपल पेपर। जैसे बोर्ड एग्जाम में होगा क्वेश्चन, उसी प्रकार से आप लोगों का सैंपल पेपर तैयार किया जाएगा। झारखंड बोर्ड के बच्चों के लिए भी मॉडल क्वेश्चन आएगा, कभी एक सेट आता है, कभी दो सेट, कभी पांच सेट। तो इस बार देखते हैं कितना सेट आएगा। देखिए, हाल ही में सीबीएसई बोर्ड परीक्षा के लिए बोर्ड की ओर से सैंपल पेपर जारी किए गए हैं। इसके पैटर्न पर स्कूलों के शिक्षक विभिन्न विषयों के सैंपल पेपर तैयार कर रहे हैं, जिसे छात्रों को प्रैक्टिस के लिए दिया जाएगा। विभिन्न स्कूलों के शिक्षकों ने बताया कि 10 से 15 सैंपल पेपर के सेट तैयार किए जा रहे हैं। कुछ स्कूल बोर्ड पैटर्न पर असाइनमेंट भी तैयार कर रहे हैं, जिसे छात्रों को बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए दिया जाएगा। यहाँ पर बोला गया है 10 से 15 सैंपल, ये तो सीबीएसई के लिए है, लेकिन झारखंड बोर्ड के बच्चों के लिए भी मॉडल पेपर तैयार किया जाएगा। कभी एक सेट होता है, कभी पांच सेट होता है, ठीक है। ये इस बार देखते हैं कितना सेट इस बार जारी किया जाता है। यहाँ पर देखिए 50% होंगे योग्यता आधारित सवाल। देखिए, जैसा सीबीएसई रहता है उसी को झारखंड बोर्ड पीछे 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 फॉलो करता है, ठीक है। तो जैसा सीबीएसई में बदलाव होगा, झारखंड बोर्ड में बदलाव होने का चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाता है। देखते हैं इसको हम लोग। सत्र 2024-25 में बारहवीं के प्रश्न पत्रों में 50% कंपिटेंसी फोकस्ड यानी कि योग्यता केंद्रित सवाल होंगे। इसमें MCQ, case based, source based, integrated question होंगे। वहीं 20% सेलेक्ट रिस्पांस टाइप क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यू होंगे। इसी प्रकार से झारखंड बोर्ड में भी होने वाला है, ठीक है। 30% कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स क्वेश्चन यानी कि short answer, long answer type होंगे। दसवीं के प्रश्न पत्रों में कंपिटेंसी फोकस योग्यता केंद्रित, जिसका मतलब होता है सवालों का वेटेज देखिए 50% रहेगा। वहीं सेलेक्ट रिस्पॉन्स टाइप यानी कि एमसीक्यू सवालों का वेटेज 20% रहेगा, जबकि short answer long answer type सवालों का वेटेज 30% रहेगा। इसके पीछे बोर्ड का उद्देश्य यह है कि पढ़ाई के बाद नौकरी के लिए होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा में स्टूडेंट का एमसीक्यू सवालों को फेस करने में आसानी हो और वे वहां सफलता प्राप्त कर सके। झारखंड बोर्ड के लिए भी आप लोगों का 20 एमसीक्यू क्वेश्चन आएगा और short short answer type question आएगा, आंसर टाइप क्वेश्चन आएगा, उसके बाद लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन भी आएगा, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन भी आएगा, आंसर टाइप क्वेश्चन। तो आपको इसी प्रकार से तैयारी करना है, ठीक है। 20 एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा, ये 10 क्लास के लिए है, 10 क्लास के लिए है, और 12 क्लास के लिए भी लगभग 20-25 क्वेश्चन रहेगा एमसीक्यू, बाकी सब शॉर्ट आंसर लॉन्ग आंसर इस तरीके से रहेगा। आपको इसी को टारगेट में लेकर चलना है। पिछले बार 30 एमसीक्यू क्वेश्चन था 10 क्लास में, ऐसा नहीं होगा, उससे पहले 40 था, वैसा नहीं होगा, ठीक है। इस बार 20 एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। इस पर तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है आप लोगों के लिए। तो यही था आज का वीडियो। झारखंड बोर्ड का भी जो प्री बोर्ड एग्जाम है वो लगभग दिसंबर में हो जाएगा और उससे पहले रजिस्ट्रेशन सब होगा, ठीक है। हमको लगता है नवंबर के आसपास रजिस्ट्रेशन आप लोगों का हो जाएगा। उसके बाद दिसंबर में, दिसंबर में आप लोगों का प्री बोर्ड होगा एग्जाम, उसके बाद फरवरी मार्च के आसपास फाइनल बोर्ड एग्जाम हो जाएगा। समय ऐसे ऐसे पानी की तरफ बहते जा रहा है, बहते जा रहा है, खत्म होते जा रहा है। अभी से फोकस होकर पढ़ना शुरू कर दीजिए। समय कहने के लिए 2-3 महीने या 4-5 महीने है, बिल्कुल भी समय नहीं है। अब इतना सारा त्यौहार आएगा, नया साल आएगा, 26 जनवरी आएगा, ये वो करते करते पार हो जाएगा। अभी से ही मन लगाकर पढ़िए। ऐसा समझिए कि इस बार का जो एग्ज़ाम हो रहा है आप लोगों का फाइनल एग्ज़ाम 2025 बोर्ड एग्ज़ाम, इसमें आपको दुनिया में अभी तक जितने भी आप एग्ज़ाम दिए हैं अपने लाइफ में उसमें सबसे बेस्ट देना है, ताकि आपका रिजल्ट बेस्ट हो सके और आपको आगे कोई दिक्कत ना हो सके, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और आपने अपना सिलेबस कितना कवर कर लिया, कितना परसेंट कवर कर लिया, नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।